Good morning guys welcome back तो गाइस ये वाली वीडियो में मैं आप लोगों को टोटली resume के ऊपर बताने वाला हूँ। नंबर वन आप लोगों को बताऊँगा कि आप resume कहाँ पे क्रिएट कर सकते हो फ्री में। कोई पैसा देने की ज़रूरत नहीं है आप लोग को ऐसे websiteS आप लोग को दिखाऊँगा। और सेकंड आप लोग को मैं अपना खुद का resume दिखाऊँगा जो मैंने visa के लिए अप्लाई किया था। और एक और चीज़ बता दूँ, ये जो resume है वो visa प्लस अगर आपको जॉब अप्लाई कर रहे हो तो दोनों के लिए वैलिड है। ठीक है तो अब ज़्यादा देर नहीं करते, वीडियो शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले गाइस अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर देना, वीडियो लाइक करना, और कोई भी डाउट हो तो आप लोग मुझे इंस्टाग्राम और कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हो। और एक और चीज़ गाइस कि आज से मैंने एक नई चीज़ शुरू की है कि मैं जो भी वीडियो एंड करूँगा ना, मेरी जो नेक्स्ट वाली वीडियो आने वाली होगी वो आपको मेरे ये वाले वीडियो के एंड में पता लग जाएगा। सो वीडियो एंड तक देखना गाइस, आप लोग को पता लग जाएगा कि मेरी नेक्स्ट वाली वीडियो कौन से टॉपिक पे है। अभी ये वाली वीडियो स्टार्ट करते हैं। गाइस जो हमारी पहली वेबसाइट है एक free resume क्रिएट करने के लिए, वो है नोवो resume. आप लोगों ने सुना होगा इसके बारे में गाइस, बट यहाँ पे एक नया अपडेट आया गाइस कि पहले क्या होता था कि आप लोग यहाँ पे resume क्रिएट करने के बाद फिर से एडिट नहीं कर पाते थे, बट अभी 2021 में गाइस ये भी चीज़ यहाँ पे पॉसिबल है। फ्री में आप लोग कोई भी resume को अगेन एंड अगेन एडिट कर सकते हो, ये ऑप्शन ये लोगों ने प्रोवाइड किया है। और गाइज मेरे हिसाब से ये one of the best websites है एक resume क्रिएट करने के लिए। यहाँ पे गाइज आप लोग को साइन इन करना पड़ेगा। साइन इन करने के बाद आप लोग कोई भी resume को यहाँ पे ये देख सकते हो, ये जो भी टेम्पलेट्स दिख रहे हैं ये टेम्पलेट्स में आप लोग एक resume एडिट कर सकते हो प्रोफेशनल तरीके से। सो, कोई भी resume के ऊपर आप लोग गाइज प्रेस करो और प्रेस करने के बाद आप लोग को दिखाएगा जो भी resume आप लोगों ने एडिट किया था, वो पहले जो भी किया था वो आपको दिखाएगा। उसके बाद गाइज यहाँ पे आप लोग चेंजेस मेक श्योर कर सकते हो, जो भी आपको चेंजेस करने हैं, प्लस लेआउट चेंज कर सकते हो, थीम्स चेंज कर सकते हो, फॉन्ट्स आप लोग जो भी ऐड करना चाहते हो कर सकते हो। सो फ्री में गाइज आपको कहाँ पे ऐसा सॉफ्टवेयर अवेलेबल मिलेगा जहाँ पे आप लोग इतने सारे चेंजेस कर सकते हो। सो, मेरे हिसाब से guys Nova resume is one of the best website to create a free resume. Plus जब भी आप डाउनलोड करते हो तो कोई भी वाटरमार्क या कुछ भी नहीं आता है। सो, ऐसा कुछ पता भी नहीं लगेगा कि आपने फ्री में किया है कि प्रो किया है। So Nova resume is best. और कोई भी ग्रामेटिकल एरर्स है तो वो भी ऑटो करेक्ट कर देता है। सो गाइज जो हमारा सेकंड वाला वेबसाइट है वो है कैनवा। मैंने अपना खुद का resume यहाँ पे क्रिएट किया हुआ है गाइज, आप देख सकते हो। ये वाला जो resume है वो मैंने अपने visa के लिए दिखा एडिट किया था। यहाँ पे आपको दिखाता हूँ मैंने क्या क्या लिखा था मेरे resume में एंड में, बट पहले आप लोग को ये दिखा देता हूँ कि resume यहाँ पे किस तरीके के फॉर्मेट में आप लोग क्रिएट कर सकते हो। सो गाइज ये है मेरा resume जो मैंने यहाँ पे क्रिएट किया था, बट उससे पहले आप लोग को मैं दिखाना चाहूँगा कि यहाँ पे कितने सारे फॉर्मेट्स आप लोग को मिल जाते हैं। आप देख सकते हो गाइज ये सारे फ्री है, ये ये यहाँ पे ये सारे अवेलेबल थे। प्लस आप अगर नीचे जाओगे तो आपको यहाँ पे भी बहुत सारे टेम्पलेट्स मिल जाएंगे जहाँ पे आप लोग फ्री में एक resume क्रिएट कर सकते हो। और गाइज आपको बिल्कुल भी यहाँ पे एडिट करने की भी ज़रूरत नहीं है, आपको जो फॉर्मेट दिया हुआ है वहाँ पे सिर्फ आप लोग कॉपी पेस्ट भी करके अपना resume क्रिएट कर सकते हो। सो, ये बेस्ट चीज़ मुझे लगी कैनवा की। और यहाँ पे भी गाइज आप लोग ऑटोमेटिकली ग्रामेटिकल जो भी एरर्स होती है वो ऑटो करेक्ट हो जाती है, तो आप लोग को ग्रामर का भी टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। सो, मेरे हिसाब से guys Canva one of the best सॉफ्टवेयर है resume क्रिएट करने के लिए। नोवा के बाद मैं कैनवा ही रिकमेंड करूंगा किसी को भी। सो गाइज जो हमारा थर्ड वाला वेबसाइट है resume क्रिएट करने के लिए फ्री में, वो है गूगल डॉक्स। गूगल डॉक्स भी गाइज बहुत सही तरीके से आप लोग को अच्छे अच्छे रेज्यूमेज एडिट करके दे सकता है। बस आप लोग को यहाँ पे एडिटिंग करना थोड़ा सीखना पड़ेगा यूट्यूब पे कि किस तरीके से आप लोग को एडिट करना है, क्या है, because इसके फॉर्मेट में आप ज़्यादा चेंजेस नहीं कर पाते हो। देर आर लिमिटेड थिंग्स जो आप यहाँ पे चेंज कर सकते हो मेरे हिसाब से। सो, ये गूगल डॉक्यूमेंट्स भी एक्चुअली में काफ़ी अच्छा है, एक बहुत अच्छा resume एडिट करने के लिए। बट मैंने गाइस गूगल डॉक्यूमेंट्स में कभी resume एडिट नहीं किया है, तो आप लोग को अगर resume को एडिट करना हो तो आप लोग यूट्यूब पे भी सर्च कर सकते हो कैसे आप लोग गूगल डॉक्स में resume एडिट कर सकते हो। यहाँ पे भी गाइज आप लोग को लिमिटेड से टेम्पलेट्स मिल जाते हैं, बहुत सारे अवेलेबल नहीं है, लिमिटेड अवेलेबल है, बट यहाँ से काम आपका बन जाएगा फ्री में, ठीक है। तो ये सारे आप देख सकते हो फॉर्मेट्स, जो भी आप लोग को अच्छा लगता है वहाँ वो फॉर्मेट आप सेलेक्ट करके एक resume क्रिएट कर सकते हो। सो गाइज मेरे हिसाब से ये तीन वेबसाइट्स है जहाँ पे आप लोग एक अच्छा खासा फ्री में resume एडिट कर सकते हो। अभी आप लोग को मैं अपना resume दिखाता हूँ जो मैंने वीज़ा के लिए अप्लाई किया है, और यही resume को आप लोग जॉब के लिए भी अप्लाई कर सकते हो। सो गाइज ये वाला मेरा resume है जिसे मैंने वीज़ा के लिए अप्लाई किया था। आप लोग को गाइज कुछ चीज़ें बताता हूँ मैं किस तरीके से आप लोग को वीज़ा या फिर कोई भी जॉब के लिए आप कर रहे हो तो कैसे करना चाहिए, क्यों क्योंकि मैंने भी देखा है मेरे दोस्तों को जॉब अप्लाई करते के टाइम पे वो लोग resume कैसा बना रहे थे और उन्हें कैसे मिली थी, प्लस वीज़ा के लिए आप लोग कैसे करना है वो भी आप लोग को दिखाता हूँ। So number one guys, top पे आप लोग का नाम आएगा, उसके बाद नीचे गाइज आप लोग कोई भी तीन वर्ड्स यूज कर सकते हो जो आप लोग को डिफाइन करते हो एक सिंपल तरीके से, या फिर आप लोग एक पैराग्राफ में भी लिख सकते हो दो तीन लाइन के अंदर, कुछ लोग लिखते हैं इस तरीके से। बट मैं गाइज एक नॉर्मली थ्री वर्ड्स के अंदर अपने आप को एक्सप्लेन करना ज़्यादा एक्यूरेट समझता हूँ। तो यहाँ पे गाइज मैंने quick learner, fire fighter, enthusiastic करके थ्री वर्ड्स यूज किए डिफाइन करने के लिए। उसके बाद गाइज आप लोग लेफ्ट साइड पे अपना प्रोफेशनल स्किल्स दिखा सकते हो गाइज, कौन सी कौन सी आपकी प्रोफेशनल स्किल्स रही है। तो मैंने गाइज सॉलिड वर्क्स पे काम किया हुआ है, क्रिटिकल थिंकिंग, प्रोजेक्ट मैनेजमेंट भी कर रखे हैं, टीम मैनेज करता था मैं कॉलेज के अंदर, प्लस ऑटोकैड पे भी मैंने काम कर रखा है, कम्युनिकेशन स्किल्स, कोलैबोरेटिव नेचर, ये सब भी आप लोग एड ऑन कर सकते हो। प्लस आप लोग अगर मेरी वीडियो से कुछ कॉपी पेस्ट करना चाहते हो तो वो भी कर सकते हो, आप लोग कोई प्रॉब्लम नहीं है। उसके बाद गाइज राइट साइड पे सबसे पहले आप लोग का एजुकेशन आएगा। एजुकेशन में गाइज जो भी एजुकेशन आप लोगों ने रिसेंटली कंप्लीट किया है वही आप लोग पहले मेंशन करोगे, उसके बाद आपके टेंथ ट्वेल्थ ये सब आएगा। सो, पहले मैंने अपना बीटेक मेकाट्रॉनिक्स में कंप्लीट किया है गाइज एसआरएम इंस्टीट्यूट से, और मेरा जो भी आपका स्कोर है और आपका कौन से ईयर में आप पास हुए थे वो भी आप लोग लिख सकते हो। उसके बाद गाइज आप लोग यहाँ पे ट्वेल्थ का दिखा सकते हो, ट्वेल्थ आप लोगों ने कहाँ पे कंप्लीट किया है और आपका कॉलेज का नाम और आपका स्कोर, ये सिंपल तरीके से है। उसके बाद टेंथ, इस तरीके से गाइज आप लोग अगर लिखोगे तो जो resume पढ़ रहा होगा उसको कन्वीनियंट रहेगा पढ़ना।
उसके बाद गाइज अगर आप देखोगे तो कहाँ से आप लोगों ने सर्टिफिकेशंस कंप्लीट किए हैं वो भी आप लोग दिखा सकते हो। मैंने एनपीटीएल से रोबोटिक्स किया था, फिर आप लोग गूगल से मैंने एक एग्जाम दिया था फंडामेंटल ऑफ डिजिटल मार्केटिंग का, उसके ऊपर भी मुझे एक अवार्ड मिला था, तो वो भी मैंने यहाँ पे सर्टिफिकेशन मेंशन कर रखा है। प्लस मैंने एम्बेडेड सिस्टम्स में भी कोर्स कर रखा था ईपीआर लैब्स में, और भी बहुत सारे मेरे पास सर्टिफिकेशंस है गाइस, बट मैंने यहाँ पे ऐड नहीं किए हैं बिकॉज वो कुछ ज़्यादा ही सर्टिफिकेशंस दिखा रहे थे, तो मैंने तीन जो मुझे टॉप के लगे वो मैंने यहाँ पे ऐड करके दिखा दिए। उसके बाद गाइज आप लोगों को अगर कोई अवार्ड्स मिले हो तो वो भी आप लोग लिख सकते हो। मेरे को तीन चार अवार्ड मिले हैं बट मैंने वो मेंशन नहीं किया बिकॉज मुझे एक पेज के अंदर ही फिट करना था इसे। सो मैंने इसको एक सिंपल तरीके से एक ही अवार्ड यहाँ पे एस आर एम यूनिवर्सिटी में हम लोगों ने एक प्रोजेक्ट किया था रूबिन्स ट्यूब के ऊपर जो हम लोग को अवार्ड मिला था, तो मैंने वही यहाँ पे मेंशन किया है। उसके बाद गाइज मैंने कॉन्टैक्ट की डिटेल्स यहाँ पे ऐड करी है। अगर आप चाहो तो गाइज यहाँ पे टॉप पे भी कॉन्टैक्ट कॉन्टैक्ट की डिटेल्स ऐड कर सकते हो, कोई इश्यूज नहीं है, बट आप लोग नीचे भी कर सकते हो। कोई वीज़ा के लिए आप लोग को वो कॉन्टैक्ट नहीं करने वाले तो आप लोग कहीं पे भी ऐड कर सकते हो। बट अगर आप लोग जॉब के लिए अप्लाई कर रहे हो तो आई वुड रिकमेंड कि आप लोग यहाँ पे टॉप पे कहीं पे ऐड करो तो ज़्यादा बेटर रहेगा। फिर आप लोग गाइज यहाँ पे इंटर्नशिप्स ऐड कर सकते हो। ज़्यादा इंटर्नशिप्स ऐड मत कर देना गाइज, I know बहुत सारे लोग दो तीन चार इंटर्नशिप्स कर लेते हैं बट सारे इंटर्नशिप्स कोई पढ़ने वाला भी नहीं है। जो भी टॉप दो या तीन इंटर्नशिप्स आप लोगों ने करी है वो आप लोग यहाँ पे ऐड कर सकते हो। तो मैंने अपनी दो इंटर्नशिप्स यहाँ पे ऐड कर रखी है गाइज। तो इंटर्नशिप कहाँ पे किया है आपने पहले वो, उसके बाद आप लोगों ने कौन से ईयर में किया था वो भी आप लोग यहाँ पे ऐड कर सकते हो। और छोटा सा फोर फाइव लाइन्स का यहाँ पे डिस्क्रिप्शंस बुलेट पॉइंट्स में लिखो तो ज़्यादा अच्छा है गाइज, बट मैंने यहाँ पे पॉइंट्स में भी लिख रखा है और थोड़ा बहुत पैराग्राफ में भी एक्सप्लेन कर रखा है। उसके बाद गाइज मेरी जो सेकंड इंटर्नशिप थी वो थी लास्ट ये ईयर मैंने कहाँ किया था। उसके बाद यहाँ पे मैंने एक एक्सप्लेनेशन दे दिया है कि क्या क्या मैंने सीखा था वगैरह। आप लोगों को गाइज इतना सारा आई डोंट थिंक एक्सप्लेनेशन देने की ज़रूरत है, बट मैंने दिया था बिकॉज मुझे लगा कि वो वैलिड है। जो जो चीज़ें मैंने सीखी थी वो सारी चीज़ें मैंने यहाँ पे ऐड कर दी है वैलिड में। उसके बाद गाइज मैंने कौन से प्रोजेक्ट्स पे काम किया था, प्रोजेक्ट भी गाइज मैंने फोर फाइव कर रखे हैं, बट यहाँ पे मैंने दो मेजर प्रोजेक्ट और माइनर प्रोजेक्ट ही ऐड किया है जो मेरे हिसाब से मैं मास्टर्स में जो प्रोग्राम में जा रहा हूँ उसे कनेक्ट करते हुए दिखाएंगे। सो, मेरा जो पहले वाला प्रोजेक्ट था वो था गाइज माइनर प्रोजेक्ट, जो था हम लोगों का three fingered soft robotic gripper. तो उसके ऊपर मैंने एक्सप्लेनेशन दिया था कि हम लोगों ने एक रोबोटिक ग्रिपर बनाया था, किस तरीके से बनाया था, टॉप टॉप जो भी मेन मेन पॉइंट्स थे वो सारे मैंने मेंशन कर दिए पैराग्राफ के अंदर। प्लस आप लोग मेरा जो सेकंड वाला प्रोजेक्ट है वो है मेजर प्रोजेक्ट जो हम लोगों ने डिजाइन किया था lower limb exoskeleton partially paralysed patients के लिए। सो ये भी एक अच्छा खासा प्रोजेक्ट है जो आई थिंक एक मैकेनिकल या मैकाट्रॉनिक्स या इंडस्ट्रियल स्टूडेंट को फिट करेगा, बिकॉज मैं भी वही लाइन में आगे जा रहा हूँ।
सो ये है गाइज मेरा resume. I would guys मेरे resume में मैंने कुछ चीज़ें मिस्टेक्स करी है, वो लोग आप ना करो तो ज़्यादा अच्छा है। आप नोटिस करो कि मैंने हर चीज़ पैराग्राफ में लिखी है, आप लोग पैराग्राफ में मत लिखना, आप लोग बुलेट पॉइंट्स में लिखो तो पढ़ने वाले को ज़्यादा ईजी रहता है, जो भी पढ़ रहा होता है कि फटाफट फटाफट पढ़ लेगा। अगर पैराग्राफ में होगा गाइस तो उसके पास इतना टाइम नहीं होगा पढ़ने के लिए। तो ये एक चीज मिस्टेक थी जो मैंने करी थी। नंबर टू है गाइज, आप लोग resume को वन पेज के अंदर फिट करने का ट्राई करो। मैं वन पेज में गाइज फिट नहीं कर पा रहा था तो मैंने सेकंड वाला पेज यूज़ किया मेरे प्रोजेक्ट्स के लिए, बट अगर आप लोग वन पेज में फिट कर सकते हो तो it will be well and good. उसके बाद गाइज यहाँ पे आप लोग सब कुछ ऐड मत करना, कुछ कुछ मेन मेन चीज़ें ऐड कर लेना जो भी आप लोग को लगता है कि ये मेरे जॉब या मेरे वीज़ा को हेल्प करेगा पुश करने के लिए, तो वो सारी चीज़ें आप यहाँ ऐड ऑन कर सकते हो। प्लस गाइज इसे थोड़ा कलरफुल और अट्रैक्टिव बनाना, तो जो भी पढ़ रहा हो उसे थोड़ा सा इंटरेस्टिंग लगे और दूसरों से थोड़ा सा अलग बनाने का ट्राई करना। उसके बाद गाइज आप लोग यहाँ पे कुछ, यहाँ पे गाइज ये कैनवा में आपको ये स्पेशल फीचर मिलता है, आप लोग कोई भी फॉन्ट यूज़ कर सकते हो जो भी आप लोग को यूज़ करना है, because बहुत सारे फॉन्ट्स भी आप लोग देख सकते हो यहाँ पे अवेलेबल है। There are plenty of fonts जो आप लोग फ्री में यूज़ कर सकते हो। सो ये कैनवा का एक बेस्ट फीचर मुझे लगा। सो गाइज यही सारी चीज़ें थी जो मुझे आपको ये वाली वीडियो में बतानी थी resume से रिलेटेड। कैसा लगा आप लोगों को, कैसे लगे आपको websites, प्लीज़ मुझे ज़रूर कमेंट सेक्शन में कमेंट करके या वीडियो लाइक करके या मुझे INSTAGRAM पे डीएम करके भी आप बता सकते हो। कोई भी डाउट है मैं आप लोग का सॉल्व करने का ट्राई ज़रूर करूंगा। प्लस गाइज अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, वीडियो लाइक नहीं किया तो ज़रूर कर देना। मेरी वीडियो को शेयर करो ऐसी जगहों पे जहाँ पे लोग कनाडा जा रहे हो, वीज़ा अप्लाई कर रहे हो, उनको बहुत हेल्प मिलेगी गाइज, because मेरी जो नेक्स्ट वाली वीडियो है वो होगी एसओपी वीज़ा के लिए कैसे क्रिएट करना है। ठीक है, कॉलेज का एसओपी और वीज़ा के लिए एसओपी वो दो अलग चीज़ें होती है। कॉलेज का अगर आप लोगों ने मेरा एसओपी नहीं देखा गाइस तो आई बटन में लिंक देखूंगा, जरूर जाके चेकआउट कर लेना। सो गाइस हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वाली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।